नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे।
YOUTUBE में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil है।
दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग geography के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर करेंगे जो आपके आगामी exam uppcs 2024 के लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, uppcs pre, BPSC, MPPCS सहित कई पेड कोर्स चल रहे हैं हमारे। अगर आप हमारा कोई पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो नंबर दिए गए हैं, यहाँ पे आप कॉल या व्हाट्सएप करके पेड ग्रुप की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला टॉपिक हमारा आज का, भारत के पड़ोसी देश और उनके साथ संबंध सीमा। जैसा कि आप लोग चार्ट में देख रहे होंगे, एक तरफ देश दिया गया है और उस कितने किलोमीटर सीमा लगती है भारत के साथ उसको दिया गया है, और भारत के साथ भारत की कौन से राज्य जो है वह सीमा साझा करते हैं देशों के साथ, पड़ोसी देशों के साथ, उनके नाम दिए गए हैं। तो सबसे पहले जो है बांग्लादेश को देखते हैं। बांग्लादेश जो है भारत के साथ सबसे लंबी सीमा रेखा साझा करता है और यह जो इसकी लंबाई है चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लंबी सीमा रेखा साझा करता है भारत बांग्लादेश के साथ। और यह सीमा जो है पांच राज्यों से लगती है, पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, असम। ये पांच राज्य हैं जो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं। दूसरे नंबर पर जो है वह चीन का है। चीन जो है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है भारत के साथ और इस सीमा रेखा को जो है मैकमोहन रेखा कहा गया है, मैकमोहन रेखा। और यह पांच राज्यों से लगती है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख। ये पांच राज्य हैं जिनके साथ जो है चीन सीमा साझा करता है। तीसरे नंबर पर जो है पाकिस्तान है। पाकिस्तान जो है तीन हज़ार तीन सौ तेईस, तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है और यह जो है, और इस रेखा को जो है, सीमा रेखा को रेड क्लिफ रेखा कहा गया है। भारत और पाकिस्तान की सीमा को जो है रेड क्लिफ रेखा का नाम दिया गया है। और यह जो है भारत पांच राज्यों से लगता है, सीमा जो है पांच राज्यों से लगती है, आपका गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। ये दोनों जो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है केंद्र शासित प्रदेश हैं। वैसे जो है पांच, तीन राज्य हैं, तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश हैं।
नेपाल जो है वह सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर लंबी रेखा साझा करता है भारत के साथ और यह जो है पाँच राज्यों से लगती है, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तराखंड। ये राज्य भी इंपॉर्टेंट है, पेपर में यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। या तो देशों के नाम दे दिया जाएगा और उसके अवरोही क्रम में या आरोही क्रम में मिलाने के लिए दे दिया जाता है, या राज्यों को दे दिया जाता है कि कौन सा राज्य किस देश के साथ सीमा साझा नहीं करता है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। म्यांमार जो है सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर लंबी रेखा सा, साझा करता है भारत के साथ और इसकी जो है चार राज्यों के साथ सीमा लगती है म्यांमार की, अरुणाचल प्रदेश की, नागालैंड की, मिजोरम, मणिपुर। ये चार राज्य हैं जो म्यांमार के साथ सी, सीमा साझा करते हैं। अगला नंबर है भूटान का। भूटान जो है यह छः सौ निन्यानवे किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है भारत के साथ और इसकी सीमा जो है पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम, असम के साथ लगती है। पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम, ये चार राज्य हैं जिनके साथ जो है भूटान सीमा साझा करता है। इसके बाद जो है सबसे कम जो सीमा साझा करता है वह अफगानिस्तान, कुल 106 किलोमीटर। और भारत और अफगानिस्तान के बीच के जो सीमा रेखा है उसे डूरंड रेखा कहा गया है, डूरंड रेखा। और यह जो है लद्दाख के साथ जो है सीमा साझा करता है। पंचप्रयाग, यह भी बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहाँ से भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। इसमें सबसे पहले जो आएगा वह विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग जो है सबसे पहले आता है और यह जो है अलकनंदा नदी और धौला धौली गंगा जहाँ मिलती है इसके संगम को जो है वह विष्णु प्रयाग कहा गया है। नंद प्रयाग जो है यह अलकनंदा नदी और नंदाकिनी नदी, नंदाकिनी नदी के संगम स्थल को जो है वह नंद प्रयाग कहा गया है। कर्णप्रयाग जो है वह अलकनंदा नदी और पिंडर नदी के संगम स्थल को जो है वह कर्णप्रयाग कहा गया है। रुद्रप्रयाग जो है यह अलकनंदा नदी और मंदाकिनी नदी जहाँ मिलती है जिस स्थल पर, उसे जो है रुद्रप्रयाग कहा गया है। देवप्रयाग जो है यह आपका अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी के संगम स्थल को जो है वह देवप्रयाग कहा गया है। जैसा कि आप लोग चित्र में देख लीजिए इसे, ये आपका बद्रीनाथ है, बद्रीनाथ, और यहाँ से जो निकलती है अलकनंदा, यहाँ से जो है धौली गंगा मिलती है, यह है विष्णु प्रयाग। इसके बाद जो है यह नंदाकिनी नदी है और इसे जो है वह नंद नंद प्रयाग है। इसके बाद जो है पिंडर नदी मिलती है, यहाँ पर जो है कर्णप्रयाग है। रुद्रप्रयाग जो है यहाँ से आपका मंदाकिनी नदी मिलती है और यहाँ बनता है रुद्रप्रयाग। यहाँ से आपको नंदाकिनी नदी जो है यहाँ से चलती चली आ रही है और आगे मिलती है भागीरथी। भागीरथी जहाँ मिलती है यहीं पर मिलता है जो, यहीं बनता है देवप्रयाग। और इसके बाद जो है यह गंगा कहलाती है। अलकनंदा जो है इसके बाद जो है गंगा कहलाती है, गंगा नदी। आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा क्योंकि पेपर में बार बार यहाँ से पूछा जाता है क्वेश्चन। आगे देखते हैं हम लोग अगला है हिमालय का प्रादेशिक विभाजन। हिमालय को जो है वह चार भागों में विभाजित किया जाता है, प्रादेशिक विभाजन चार भागों में किया गया है। इसमें सबसे पहले जो है कुमायूं हिमालय। कुमायूं हिमालय जो है यह सतलज और काली नदी के मध्य स्थित जो भाग है हिमालय का, वह कुमायूं हिमालय कहलाता है। नेपाल हिमालय जो है वह काली तथा तीस्ता नदी के मध्य स्थित है नेपाल हिमालय। पंजाब या कश्मीर हिमालय जो है वह सिंधु और सतलज नदी के मध्य जो हिमालय है उसे जो है पंजाब या कश्मीर हिमालय कहा जाता है। असम हिमालय जो है वह तीस्ता तथा ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य स्थित है। एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं। कुमायूं हिमालय जो है सतलज और काली नदी के मध्य स्थित है। नेपाल हिमालय जो है काली तथा तीस्ता नदी के मध्य स्थित है। कश्मीर हिमालय सिंधु और सतलज नदी के मध्य स्थित है। असम हिमालय जो है तीस्ता एवं ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य स्थित है। तो ये जो है आप लोग इसे जो है याद कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, आगे है भारत की पर्वत श्रृंखलाएं। ये श्रृंखलाएं किन किन राज्यों में फैली हुई हैं उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। जैसे पूर्वी घाट जो है कितने राज्यों में फैला हुआ है, तो यह जो है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। पूर्वी घाट जो है, पूर्वी घाट के अंतर्गत जो है यह तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल आते हैं। पश्चिमी घाट जो है यह तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र तक फैला हुआ है पश्चिमी घाट। अरावली पर्वत श्रेणी जो है यह आपके गुजरात में, राजस्थान में, हरियाणा में फैली हुई है। कार्डेम पर्वत जो है, कार्डेम पर्वत जिसे हम लोग इलायची पर्वत के नाम से जानते हैं, यह जो है केरल और तमिलनाडु में फैला हुआ है। इसकी श्रेणी जो है केरल और तमिलनाडु में फैली हुई है। क्योंकि क्वेश्चन बार बार पूछता है कि कौन सी, जैसे अभी कर्डम, कर्डम पर्वत श्रृंखला जो है किस राज्य में नहीं फैली हुई है, तो आपको इसमें एक दूसरा राज्य दिया जाएगा और आपको बताना होगा। अनामलाई पर्वत जो है यह केरल और तमिलनाडु में स्थित है। अनामलाई पर्वत श्रृंखला जो है यह केरल और तमिलनाडु में फैली हुई है। नीलगिरी पर्वत जो है यह तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में फैला हुआ है। पालनी पर्वत जो है यह तमिलनाडु में स्थित है। तमिलनाडु यह पालनी पर्वत श्रृंखला जो है यह तमिलनाडु में स्थित है। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला जो है यह गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में फैली हुई है सतपुड़ा श्रृंखला। विंध्य पर्वत श्रृंखला जो है यह आपके गुजरात में, मध्य प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में, ये राज्य हैं जहाँ पर जो है विंध्य पर्वत श्रृंखला फैली हुई है। गारो पर्वत, गारो, खासी, जैंतिया, ये तीनों पर्वत श्रेणियाँ जो है वह मेघालय में फैली हुई हैं, मेघालय में। पीर पंजाल श्रेणी जो है यह आपके हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में स्थित है। पीर पंजाल श्रेणी जो है वह हिमा-, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में फैली हुई है। काराकोरम श्रेणी जो है यह लद्दाख में स्थित है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण श्रेणियां थीं जिनको हम लोग देख चुके हैं।
अगला टॉपिक हमारा भारतीय राज्यों के उच्चतम शिखर। अभी हाल ही में एग्जाम हुआ था तो उसमें पूछा गया था कि उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आगे भी इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसकी दृष्टि से जो है यह भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो राज्य दिए गए हैं, उच्चतम शिखर दिया गया है और पर्वत श्रृंखला दी गई है। सबसे पहले जो है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की जो सबसे ऊंची चोटी है वह कांगटो है। कांगटो जो है अरुणाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है और यह जो है पूर्वी हिमालय का हिस्सा है। कांगटो चोटी जो है वह पूर्वी हिमालय के का हिस्सा है। हिमाचल प्रदेश का जो सबसे ऊंचा पर्वत है यह रियो परगिल है, रियो परगिल, और यह जो है पश्चिमी हिमालय का हिस्सा है। जम्मू कश्मीर की सबसे ऊंची चोटी जो है वह केटू है, केटू, और यह जो है काराकोरम, काराकोरम का हिस्सा है, पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है। कर्नाटक की सबसे ऊंची जो चोटी है वह मलयनगिरी है, मलयनगिरी जो है सबसे ऊंची चोटी है और यह जो है पश्चिमी घाट का हिस्सा है मलयनगिरी। केरल की सबसे ऊंची चोटी जो है वह अनामुडी है और यह जो है यह भी पश्चिमी घाट की चोटी है। महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी जो है वह कलसुबाई है और यह जो है सह्याद्री श्रृंखला की, सह्याद्री श्रृंखला के से संबंधित है। और मिजोरम जो है, मिजोरम की सबसे ऊंची चोटी जो है वह फोंगपुई है, फोंगपुई, और यह जो है लुसाई पर्वत श्रृंखला की, लुसाई पर्वत श्रृंखला से संबंधित है। नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी जो है वह सारामती है, सारामती जो है नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी है और यह जो है नागा पर्वत श्रृंखला से, नागा पर्वत श्रृंखला से संबंधित है, जुड़ी हुई है। अगला राज्य देखते हैं हम लोग। अगला राज्य है उड़ीसा। उड़ीसा की जो सबसे ऊंची चोटी है वह देवमाली है और यह जो है पूर्वी घाट से जुड़ी हुई है। राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी जो है वह गुरुशिखर है और यह जो है अरावली पर्वत श्रृंखला से संबंधित है। सिक्किम की सबसे ऊंची चोटी यह कंचनजंगा है और यह जो है पूर्वी हिमालय का हिस्सा है। दो दोदा बेट्टा जो है वह तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी है। दोदा बेट्टा जो है वह तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी है और यह जो है नीलगिरी पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है। उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी जो है यह अमसोत है, अमसोत, और यह जो है शिवालिक पहाड़ी से, शिवालिक पहाड़ी श्रृंखला से संबंधित है। उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी जो है वह नंदा देवी पर्वत है और यह जो है हिमालय का हिस्सा है। पश्चिम बंगाल की सबसे ऊंची चोटी जो है वह संदफू, संदकफू जो है चोटी, यह पूर्वी हिमालय का हिस्सा है। पश्चिम बंगाल की सबसे ऊंची चोटी संदकफू।
अंडमान निकोबार की जो सबसे ऊंची चोटी है वह सैंडल पीक है। सैंडल पीक जो है, सैंडल शिखर जो है, यह अंडमान निकोबार का सर्वोच्च शिखर है। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज, आज के वीडियो में समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।